Welcome back दोस्तों, स्वागत है आपसे काफी से मेरी एक नई वीडियो में। तो देखो विंसेंजो वेब सीरीज का जो फाइनल एपिसोड है वो अब हमारे सामने आ चुका है और इन 2.5 से 3 महीनों के बीच में इस वेब सीरीज ने हमें प्रॉपरली एंटरटेन किया है। इनकेस अभी तक आपने इस वेब सीरीज को या फिर इस कोरियन ड्रामा को नहीं देखा है तो आज की इस वीडियो में आपसे केवल 3 ही बात करने वाला हूं। पहली कि इस वेब सीरीज को आपको क्यों देखना चाहिए, दूसरी इस वेब सीरीज का सीजन 2 कब आएगा, फाइनली तीसरी बात जो मैं आपको बताने वाला हूं कि इस वेब सीरीज का हिंदी डब आपको कब तक प्रोवाइड किया जाएगा। तो अगर आप इस कोरियन ड्रामा से रिलेटेड ये साइटल लेना चाहते हो तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखिएगा और चैनल पर पहली बार आए हो तो भाई के चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लीजिएगा ऐसी वीडियोस देखने के लिए। तो बिना लगाए चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं। देखो सबसे पहले बात करते हैं इस ड्रामा के बेसिक से प्लॉट के इस ड्रामा को बिना स्पॉइल के हुए। तो देखो इस ड्रामा की जो कहानी है वो फॉलो कर रही पार्क जू के कैरेक्टर को, जो कि बचपन में ही इटली शिफ्ट हो जाता है। फिर वहां पर जाने के बाद वो अपना नाम जब बड़ा होता है तो नाम रख लेता है विंसेंजो कैसेनो। उसके बाद वो लॉयर बनता है, लेकिन लॉयर बनने के बाद वो माफिया ग्रुप्स के लिए वर्क करने लगता है। लेकिन कुछ सिचुएशंस ऐसी बनती है इटली में जिसकी वजह से विंसेंजो इटली से साउथ कोरिया शिफ्ट हो जाता है। तो साउथ कोरिया आने के बाद उसकी मुलाकात होती है होंगचा के कैरेक्टर से, जिससे उसको प्यार हो जाता है। तो क्या एट the end Vincenzo होंगचा को हासिल कर पाएगा और जो उसकी लाइफ में ट्विस्ट टर्न आ गए वो सारे के सारे सॉर्ट आउट हो पाएंगे या फिर नहीं हो पाएंगे? इन्हीं साइडर्स को जानने के लिए आपको विंसेंजो के सीजन 1 को Netflix के प्लेटफॉर्म से देखना पड़ता है, जिसके सीजन 1 में आपको टोटल 20 एपिसोड देखने पड़ते हैं और जो हर एक एपिसोड की लेंथ है वही एक एक घंटे के अराउंड रख करके आपको प्रेजेंट की गई है। सो नेक्स्ट बात कर लेते हैं कि आपको इस ड्रामा को क्यों देखना चाहिए। तो देखो अगर आप कोरियन ड्रामा देखना पसंद करते हो और उसमें आप एक अच्छी स्टोरी लाइन या फिर कह सकते हो फ्रेश स्टोरी लाइन देखना चाहते हो जिसमें आपको एक अच्छी खासी कैरेक्टर के बीच में केमिस्ट्री देखने को मिले, माइंड ब्लोइंग कॉमेडी देखने को मिले, साथ साथ जितने भी कैरेक्टर हैं आपको उनसे प्यार हो जाए, स्पेशली होंगचा के कैरेक्टर से, तो डेफिनेटली मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि इस शो को आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहिए। ये शो आपको 100% एंटरटेन करने में सक्सेसफुल होगा। तो ओवरऑल इस शो में आपको जो ड्रामा देखने को मिलता है, जो आपको स्क्रीन प्ले, जो परफेक्ट स्क्रीन प्ले देखने को मिलता है, जो आपको कैरेक्टर की डेवलपमेंट देखने को मिलती है और कैरेक्टर के बीच में जो आपको रोमांस देखने को मिलता है क्यूट सा, साथ साथ इस वेब सीरीज में आपको जो एक एक्शन सीक्वेंस देखने को मिलता है, इवन जो आपको सस्पेंस देखने को मिलता है और ओवरऑल जो आपको सिनेमेटोग्राफी देखने को मिलती है, उन सारी डिटेल्स को ध्यान में रखते हुए मैं इस शो के सीजन 1 को रेट करूंगा 4.5 आउट ऑफ 5 स्टार। तो आपकी क्या रेटिंग है उसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। अब बात करते हैं कि सीजन 2 आएगा या फिर नहीं आएगा। तो यार देखो सीजन 2 की ऑलरेडी कंफर्मेशन कर दी गई है बट ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं किया गया है और इसके जो मेकर्स हैं वो इसके सीजन 2 और सीजन 3 पर भी वर्क कर रहे हैं। तो अगर बात करें सीजन 2 आपको कब तक देखने को मिलेगा तो डेफिनेटली इसका सीजन 2 आपको अगले साल जनवरी या फरवरी के मंथ पे देखने को मिल जाएगा। साथ साथ इसकी जल्द से जल्द Netflix अनाउंसमेंट भी कर देगा।
आने वाले 1 से 2 वीक के बीच में। और हाँ, बात करें अगर इसके हिंदी डबिंग की तो देखो MX Player के पास इसके हिंदी डब के राइट नहीं है, लेकिन Netflix के पास इसके हिंदी डब्ड के राइट हैं। लेकिन अभी आपको 2 से 3 महीने तक इसका हिंदी डब तो देखने को नहीं मिलेगा, बट आपको 2 से 3 महीने के बाद जब लव अलार्म, सिस्पियस इन वेबसाइट्स के हिंदी डब आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, उसके बाद आपको विंसेंजो का हिंदी डब्ड प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो यानी कि अगर मोटा मोटा पकड़ के चलोगे तो डेफिनेटली आपको अक्टूबर तक इस वेब सीरीज का सीजन 1 हिंदी में डब करके डेफिनेटली प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों जो मैंने आपको सारी की सारी डिटेल दी है वो आपको पसंद आई होंगी इस वेब सीरीज से रिलेटेड। अगर आपको मेरी वीडियो कहीं से भी अच्छी लग गई तो इस वीडियो को लाइक कर दो, अपने दोस्तों के साथ शेयर ठोक दो, और चैनल पर पहली बार ऐसी वीडियोस देखना पसंद है तो हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लो ऐसी वीडियोस देखने। तो मैं फिर से मिलता हूं नई वीडियो में, टिल then bye bye.